हेलो दोस्तों, आज हम कवर करेंगे साउथ अफ्रीका वर्सेस इंडिया का टेस्ट मैच। साउथ अफ्रीका और इंडिया का टेस्ट मैच आज ही खेला जाएगा एक बज के तीस मिनट यानी दोपहर के समय खेला जाएगा। दोपहर के समय खेले जाने वाले मैच में कौन सा टीम जीतेगा और कौन सा टीम हारेगा, पिच रिपोर्ट क्या रहने वाले हैं, बैटिंग पिच है या बॉलिंग पिच, अगर बैटिंग पिच है तो कौन सा बैट्समैन को लेना चाहिए, अगर बॉलिंग पिच है तो कौन सा बॉलर को लेना चाहिए, रिटर्न के फॉर्म किसका अच्छा है किसे बुरा है और कितने एवरेज बन सकता है, सारा डिटेल्स इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। विदाउट बिना स्किप किए इस वीडियो को अंत तक जरूर देखना। आज मेरे हिसाब से माने तो आज दो तरह के टीम बनाइएगा, एक बनाइएगा बैटिंग के फेवर में, दूसरा बनाइएगा बॉलिंग के फेवर में। सबसे पहले मैं विकेट कीपर के बारे में बता देता हूँ। देखिए विकेट कीपर सेक्शन में के राहुल का सिलेक्शन परसेंट काफ़ी हाई है और इंडिया का स्ट्रॉन्ग बल्लेबाज है। के राहुल अपनी टीम में रखिएगा। अब यहाँ पर देखिए केशव, इन दोनों विकेट कीपर का शानदार प्रदर्शन है, इन दोनों के लिए सेव है, डर्म कार्ड रिक्सी होगा और के वेस्ट के खास नहीं है, टी वेस्ट खेलेगा तो इसे अपने जरूर रखिएगा। यहाँ पर देखिए के राहुल को नहीं लीजिए तो केशव वाज को ट्राई कर सकते हैं। कुछ यूनिक टीम बनाइएगा तो के राहुल को ड्रॉप कर दीजिएगा, सिलेक्शन परसेंट काफ़ी आ गया। के वेस्ट को लिया हूँ और बॉलिंग पिच है, खास प्रदर्शन करेगा या नहीं करेगा ये कोई गारंटी नहीं है। और यहाँ पर जीतने का चांस तो इंडिया का काफ़ी है और तीस परसेंट बैटिंग पिच है, तीस बॉलिंग पिच, यानी तीन भाग में डिवाइड किया गया है पिच को। कभी बैटिंग का फेवर में जाता है, कभी बॉलिंग का फेवर में जाता है, कभी अच्छे ऑलराउंडर को फेवर में जाता है। इस तरह से कह सकते हैं बैलेंस पिच है। बैलेंस पिच पर थोड़ा टीम बनाना मुश्किल होता है। अब देखिए डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर कैसे लीजिएगा, तो के राहुल चार से पाँच नंबर में उतरेगा तो इसे ज़रूर पिक कीजिएगा। अब मैं दो बैट्समैन को ले लिया हूँ। यहाँ पर देखिए विराट कोहली हर मैच में अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है, इधर खास प्रदर्शन कर रहा है। देखिए डर्म कार्ड प्लेयर के रूम में एडम मार्गा रहेगा क्योंकि सिलेक्शन परसेंट काफ़ी कम है, लेकिन इसे अपनी टीम में जरूर रखिएगा। जायसवाल रिसेंट के फॉर्म काफ़ी अच्छे हैं, खेलेगा तो अपनी टीम में ट्राई कर लीजिएगा। तेजी को खास नहीं कीजिएगा, अच्छे स्कोर नहीं है। ये चार बैट्समैन को आप अपने टीम में ट्राई कर सकते हैं। रोहित शर्मा का इस टीम का अगेंस्ट अच्छे खासे परफॉर्म है। डर्म कार्ड यूनिक प्लेयर के रूप में ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पर रविंद्र जडेजा अच्छे खासे इस टीम का अगेंस्ट कर रहा है। एम जॉक्सन का सिलेक्शन परसेंट आया हो गया और वाइस कैप्टन के लिए सेफ टीम रहेगा। आर वसवानी ठीक ठाक रहेगा प्रदर्शन। इस सब को लेने के बाद देखिए अगर आप बॉलिंग को फेवर टीम बनाना चाहते हैं, जिस बुमराह नहीं कागोस रबाडा इस टीम का अगेंस्ट अच्छे परफॉर्म कर लेता है। और यहाँ पर केशव महाराज ठीक ठाक प्रदर्शन करते हैं, एम सिराज का ठीक ठाक है, उससे ज़्यादा है होंगे एन ये रिसेंट मैच खेल कर आया है, काफ़ी अच्छे खासे प्रदर्शन कर रहा है।
अब देखिए बॉलिंग पिच है तो चार ऑलराउंडर में से कुछ यूनिक मैं बॉलिंग पिच के हिसाब से अभी टीम क्रिएट कर देता हूं, क्योंकि बैटिंग पिच के हिसाब से मैं टीम नहीं क्रिएट करूंगा और बॉलिंग पिच के हिसाब से बना देता हूं। सबसे पहले मैं ऑलराउंडर सेक्शन में बात कर लेता हूं। ऑलराउंडर सेक्शन में आर वासवानी खेलेगा तो मैं अपनी टीम में ज़रूर रखूंगा। आर वासवानी ठीक ठाक है, वन रन कर लूँगा, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। और डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर के रूप में भी होगा। एम जॉक्सन, रविंद्र जडेजा, मैं ये चारों खेलेगा तो मैं चारों को पिक कर सकता हूँ। बॉलर सेक्शन में आइए। बॉलर सेक्शन में अगर केशव महाराज खेलेगा तो केशव महाराज को अपनी टीम में लूँगा, एन नो दस को लूँगा। इसे लेने के बाद देखिए मैं और बॉलर में नहीं लूँगा क्योंकि दोनों डर्म कार्ड रिक्सी प्लेयर हो लिया हूँ और केशव महाराज। और यहाँ पर देखिए बुमराह कागिसो रबाडा के साथ जाएगा। कागिसो रबाडा अच्छे खासे प्रदर्शन कर लेता है इस टीम का अगेंस्ट, लेकिन मैंने फिर भी कागिसो रबाडा को पिक कर लिया हूँ। तीन बॉलर ले लिया हूँ और चार ऑलराउंडर लेने के बाद अब आते हैं बैट्समैन में। मैं विराट कोहली, डी वैसर को लूँगा या आप चाहे तो एडम मार्कर को ट्राई कर सकते हैं। जायसवाल नहीं खेलेगा तो एडम मार्कर को ट्राई कर सकते हैं। सिलेक्शन परसेंट कम है, अच्छे खासे प्रदर्शन करने का उम्मीद लगा सकते हैं। अब के राहुल को मैं पिक कर लिया हूँ। मैंने देखिए विकेट कीपर सेक्शन से के राहुल को लिया हूँ क्योंकि के राहुल एक ऐसा आसान स्वभाव का बल्लेबाज है, टेस्ट में ऐसे रोक रोक कर खेलता है, बॉलिंग पिच है, हो सकता है विकेट आउट मिल जाए। इसे नहीं लेने के बाद इसे लेने मैंने पाँच छः का कॉम्बिनेशन बना दिया हूँ, उल्टा बन गया। और के राहुल को यहाँ पर देखिए इम्पोर्टेंट जो है इसे जायसवाल को मैं अपने टीम में पिक कर रहा हूँ और जीतने का चांस इंडिया का हंड्रेड परसेंट है। मैं पाँच छः का कॉम्बिनेशन बनाऊंगा, अगर पाँच छः का नहीं तो सात चार का कॉम्बिनेशन बना दूंगा क्योंकि ठीक ठाक रहेगा। केशव महाराज को अभी ड्रॉप कर कर यहाँ पर एन उदय को मैं अपनी टीम में पिक कर रहा हूँ। इसे नहीं करूँगा तो एक और कागिसो रबाडा को सिलेक्शन परसेंट रहा है, इसे ड्रॉप कर कर मैं एक बैट्समैन को ले लूँगा जो है वो बैट्समैन के रूप में एडम मार्कर ठीक ठाक रहेगा। इसे लेने के बाद देखिए पाँच छः कॉम्बिनेशन हो गया, लेकिन मुझे पाँच छः के कॉम्बिनेशन नहीं बनाना है। यहाँ पर मैं बुमराह को अभी फ़िलहाल के लिए ट्राई कर लिया हूँ, पाँच छः के कॉम्बिनेशन बनाया हूँ। देखिए wicket keeper section, bowler section से बुमराह लिया हूँ, केशव महाराज लिया हूँ, एंड्रन को लिया हूँ। ऑलराउंडर सेक्शन में चार लिया हूँ, इसे लिया हूँ। लेने के बाद देखिए अब यहाँ पर आ जाता है बैट्समैन में, मैं यहाँ पर लिया हूँ और ने विकेट कीपर पर के राहुल को लिया हूँ। नेक्स्ट करता हूँ। नेक्स्ट करने के बाद देखिए हर कोई विराट कोहली को कैप्टन देगा और विराट कोहली को कैप्टन देना चाहिए, रिसेंट के फॉर्म काफ़ी अच्छा है और वाइस कैप्टन इसे देंगे। लेकिन अगर आप हर कोई विराट कोहली को कैप्टन देगा, वाइस कैप्टन इसे देगा या डी वॉइस को देगा, तो मैं इसे सबको कैप्टन और वाइस कैप्टन नहीं दूंगा। अगर मैं कैप्टन दूंगा तो आर वासवानी को कैप्टन दूंगा वाइस कैप्टन के रूप में इसे दूंगा, ठीक ठाक प्रदर्शन करने का उम्मीद है। ये जो मेरा टीम है ये ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम बना है और ग्रैंड लीग का रिक्सी टीम का मतलब होता है या तो एंट्री फीस आएगा या तो एंट्री फीस के अपेक्षा दस परसेंट आएगा या तो एंट्री फीस भी डूबने का चांस हो सकता है। आप सेफ कैप्टन देना चाहते हैं तो रोहित विराट कोहली को दे सकते हैं और वाइस कैप्टन के रूप में ईडन वर्ष को दे सकते हैं। आज का वीडियो में सिर्फ इतना ही। वीडियो पसंद आए चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो। जय हिंद दोस्तों।